तो पहला क्वेश्चन है वो आपका देखिएगा कि ये है कि यहाँ पे सॉल्यूशन में, ठीक है, सॉल्यूशन में देखो एफ ऑफ एक्स तो आपका कितना है भाई एक्स स्क्वायर एंड और जो जी एक्स है वो आपका है एक्स स्क्वायर प्लस का वन। यहाँ तक क्लियर I hope आपको बातें, ठीक है। तो जी एक्स आपको दिया हुआ है एक्स, तो आपको क्या क्या पूछा है, तो हमको पूछ रहा है भाई पहला काम तो कि भाई आप बताओ क्या f of g x, second आपको पूछ रहा है क्या कि भाई इसके सब्ट्रैक्शन बताओ, तीसरी चीज आपको क्या पूछ रहा है यहाँ पे इनके बता दो भाई प्रोडक्ट बता दो। यहाँ पे फोर्थ वाला क्या बोल रहा है कि इनके इनका देखो क्या बता दो, स्केलर पूछ रहा है, यहाँ पे स्केलर तो पूछ नहीं रहा है, सब्ट्रैक्शन एडिशन और एक क्या पूछा है कोसेंट फॉर्म पूछी है, ये बता दो। ये चारों चीजें पूछ रहा है। तो देखो भाई पहले ही पकड़ो यहाँ से, देखो एफ ऑफ एक्स को क्या लिख सकते हो यहाँ से, तो एफ ऑफ जी और इसको ऐसे लिख सकते हैं हम। अब इन दोनों को क्या लिख सकते हैं एफ ऑफ एक्स प्लस का जी एक्स, ठीक है। यहाँ पे अब इन दोनों को लिखेंगे तो यहाँ से जी एक्स, अब जी एक्स की वैल्यू क्या है भाई एफ एक्स तो आपका एक्स स्क्वायर है और यहाँ से देखो जी एक्स क्या है एक्स स्क्वायर प्लस का वन, तो इसकी वैल्यू क्या है आपको एडिशन आया टू एक्स स्क्वायर, ये यहाँ तक क्लियर है आपको, ठीक है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट सेकंड में। सेकंड में आपको पूछा सब्ट्रैक्शन, तो यहाँ से देखो एफ ऑफ एक्स ये है और यहाँ से एक्स ये, अब इसको क्या लिखोगे एफ ऑफ एक्स माइनस का g x, f of x क्या होगा एक्स स्क्वायर और इसकी वैल्यू है वो आपके लिए एक्स स्क्वायर प्लस का वन है यहाँ पे ये है, ठीक है। अब देखो यहाँ से माइनस को ये, तो यहाँ पे आएगा माइनस का वन, यहाँ तक ठीक है सब कुछ, यानी सेकंड हो चुका है अपना। थर्ड देखिएगा, थर्ड क्या है, यहाँ से क्या है प्रोडक्ट एफ ऑफ जी और ये प्रोडक्ट, तो यहाँ पे क्या लिखोगे एफ ऑफ और जी एक्स प्रोडक्ट ऐसे लिखोगे। अब जी कितना आपका वो है एक्स स्क्वायर और ये कितना है एक्स स्क्वायर प्लस का वन है, तो इनको दोनों को प्रोडक्ट करा दो, ये आया, यहाँ तक क्लियर है। अब इसमें को क्या करना है डिवी, अब इसी में ये बस आपको बच्चे वाले क्वेश्चन है भाई, ये जी एक्स है इसको क्या लिखोगे एफ ऑफ एक्स, नीचे क्या लिखोगे जी एक्स, ठीक है। नीचे आपका देखो एफ एक्स तो क्या है आपका एक्स स्क्वायर है और ये क्या आएगा एक्स स्क्वायर प्लस का वन ये, और यहाँ से देखो ये जो जी एक्स स्क्वायर प्लस का वन है वो does not equal to zero होना चाहिए, ये इसके ऊपर कंडीशंस है।